अब पाकिस्तान की बात करते हैं आइ लव यू आइ लव यू तो आप कुछ भी कर लो अब हग भी रहो गया लोग कैंगे वा क्या वा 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 सूंगने का दिल चाहेगा लोगों का आगर become what you want to attract सही है मैं हूँ मम्मी रैडी कमीडियन मेरे ड्राइवर आपके ड्राइवर की कुट लगाएंगे लग यह क्या है नले थे हमारे बापा गंटा भी कुछ उगाड़ पाए मैं एक नाइस आजमी हूँ नाइस बिस्किट भी है सही है करेंट हकूमत से आप खुश है आर्मी हाँ चल चल दुदू हाँ बग के साथ है महले क्यों थे जाए अल्लामा अकबाल को मैं सोचता हूँ तो आप यगीन करें उसको आप फुल रैप तरन्नुम में पड़ोगे ना आपको लगेगा के फुल रैपर है अकबार चौधरी लोगों को इस चीज़ को जानकर है रानी होगी लेकिन अकबार चौधरी जो है वो युनिवेस्टी अफ लोरेडा के कौलिफाइड इंजिनियर है झाल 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 जैसा कि आप जानते हैं कि मेरी पॉड़कास्ट पे आज इंसाइकलो मीडिया है और बड़े मशूर रैपर जो आज को पूड़क्शन कर रहे हैं तो आपको कैसा लग रहा है इस पॉड़कास्ट पर आगर बहुत अच्छा लग रहा है असान भई आपने इंवाइट किया बड़ा मज़ा आया आपकी तब्यूद कैसी है बस यार आपको तो बता है एक एंट्रपर्णियोर होना इस इन्वाइरमेंट में अपना पॉड़ तो बहुत जबर्दस टॉप नौश आपने रखा है असान भई हमारे से मुझूद है एक तरह से पाकिस्तान के टॉप कॉमेडियन मेंट का नाम है कम लोग करते हैं ना असान भई ये बारे में थोड़ा बहुत बता दो जिनको नहीं पता है यह बहुत अकलमन्द है इन्हों ने फ़हले लोग किया ताकि अगर ये किसी को रोस करें और कोई सीन हो जाए तो खुद ही उसको कवर करें लोग करें लोग लोग करें फिर उन्हें देखा यार जिन् अबियत कैसी है बस यार जो कराची में बरदाश्ट कर सकते हैं जितना उतना कर रहे हैं वैसे डेली रूटीन आचकल तो रमजान है मेरे लेजी हो जाता है इन्सान रमजानों के दिनों यार आचकल मैंने भी रिसेंट्ली जॉना जॉब करना शुरू कर दी है कि आप लोग मज मैं आया क्या है अच्छे से बागी है यार कमीडियन्स जो है मैं इसका डिरेक्ट जवाब दे रहता हूं कमीडियन्स जो है अगर आपकी इंस्टाग्राइम पर फॉलोइंग बन रही है तो आप थोड़ा बहुत पैसा बना पा रहे हो लेकिन अगेन हम लोगों को बहु बहुत ज़्यादा पैसे कमाता है लेकिन मैं कहूंगा कि अगर आप एक डीसेंट लेवल की कमीडियन होना आप एक अर्ली म्यूजिशन से शायद ज़्यादा कमा पा रहे हो यह मुझे लगता है यह अच्छा प्लस पॉइंट हाँ सभी और वैसे अच्छा बाइदे वे मैं लेकिन अच्छा सा फंट मिल जाता है वहां अगर फैमिली क्योंकि मैंने देखा वहां पर फैमिली भी आई हुई था थोड़ा सा 18 प्लस कॉंटेंट था लेकिन मजा आया इतनी फरेंड ली हो गए थे लोग के फैमिली आ वनना शुरू गया लेकिन फॉइंट वही है कि मज अचा है लेकिन उस experience को लोगों तक बताएंग ऐसे कि क्या मतलब क्यों इतना lack कर रही है फिर भी यार देखें अगर हम simple economics के साफ़े देखे ना तो पाकिस्तान के अंदर जो एक cinema का ticket है वो भी 1000 रुपए है तो 1000 रुपए हमारे show का ticket भी है तो एक बंदा जिसके पास दो choice है तो मैं इसमें जा सकता हूँ या मैं उसमें जा सकता हूँ वो जो है फिर cinema prefer करता है हम अमीरों की बात नहीं कर रहे हैं अमीर लोग तो आ जाते हैं हमारे mostly shows defense वगईरा में होते हैं पिछले साल से हमने जोने शुरू किया है कि हम different अलाकों में गए कराची है हमने जोहर में गुल्शन में नाज़ाबाद वगईरा में शो किये बहुत ज्यादा हिट हुए लेकिन जब तक हमारी social media presence नहीं बनेगी तब तक हम कुछ उस से पैसे नहीं बना सकते उस तरह और इसमें भी जोने गेम है वो यह है कि यूट्यूब का दफतर एशिया का कहां पर है इंडिया में है तो मसला यह है कि जो इंडिया कमीडियन जो कॉमिडी वह पर शुरू कर रहा है उसको आटोमेटिकली पाकिस्तान की ओर्डियंस भी मिल रही है फ्री में और हम लोग ज हमें लगता है मार्केटिंग यह होती है कि आप विडियो ड़ा दो अच्छी होगी तो चल जाएगी नहीं होगी तो नहीं चलेगी मुझे नी पता है कि मार्केटिंग भी कोई चीज है कि हाउ डू अप अस्षा थे मेले यूश करते हो हां यह यह पर काम करते हो एह और यह तो एक तरह से सीन ही है अएक तरह से इंडिया और पाकिस्टन की जुमान भी एक जैसी है लेकिन इंडियन कौम एक गाली देगा ना वो हम सुन लेंगे पाकिस्तानी देगा आए तोबा तोबा इसने क्या बात कर दिये तो ये भी सीन है कि हम आप गैंग दो वसेपूर देखके को कि यार क्या गाली दिये यार क्या तुम्हारा बेहन की गाली दो यार मुझे मज़ा आ रहा है यहां पर आप बोलोगे ना इसको कि हमारे कल्चर के खिलाफ शरम नहीं आती तो ये एक सीन है हमारा एपटाइट तो ह हमें इंडियन के मुझे से गाली बहुत अच्छी लगेगी इंडियन के मुझे से पड़ा अच्छा लगेगा लेकिन हम लोग काफी रिस्ट्रिक्शन थे मैं यह एक्स्क्यूज नहीं है बर हमारा जो सुलूशन हमें जो नजर आता है ना जो मेरे ग्रूप है जिसमें खुत बखुत अपनी और्डियन्स जूड़ेगा उसके पर अपको कंसिस्टेंट मी होना पड़ेगा ये भी एक प्लस पॉइंट अच्छा खेर लॉयर क्यों यार मैं आपको सच्छी बाइब आता हूं मैं आई बियम बीए कर रहा था लेकिन मैं फेल हो गया था तो मैंने क चोड़ दिया है लौ भी खोड़ जोड़ मैंने प्रैक्टिस किया है मैंने पास लाइसन्स था हाइट का लाइसन्स था मैंने तो खुछ अरसां एफई में प्रोर्परार लोग किया मैं ये लिए बल्दी गशा बढ़ा भी सॉह है महां लिए च Wars corp कार्इम किया था डेयं म now working in tech क्योंकि मुझे डॉलर में पैसा कमाने है हर किसी को डॉलर में कमाने है अच्छा खेर ये तो अमनों बातें बड़ी आगे की कर रहे है कमडी स्टार्ट कैसे मतलब कब आपको पता चाला है कि यार इसमें कोई चीज है जो मुझे करनी है क्योंकि इसके लिए हुमर भी होना ज़रूरी है अब मुझे पता नहीं वो तो नहीं है लेकिन मेरे अंदर जो मुझे चीज लगती है यार देखें जब आपच्पन में मोटे होते हो मैं यह नहीं कह रहा कि मैं अभी भी बतला हूँ अभी भी मोटा हो अब बागी लोग मोटे हो गए ना बागी लोग गंजे भी हो रहे हैं यह समझे कि मैं 20 साल से ऐसा ही हूँ समझ रहे हैं तो वो उस विक अजीव लगता था जब आप बच्पन से ही एक अजीव शेप के आदमी होते है ना के पास कोई चारा नहीं होता to stand out या तो आपकी सब लेने शुरू कर दें जो के मेरे साथ बहुत हुआ या तो फिर आपको थोड़ा हरामी बनना पड़ता है और उसके लिए आप humor का सहरा लेते हैं तो वहां से मुझे एक आया कि चलो यार अपना मजाक उड़ाते हैं या इस तरह की चीज़ें करते हैं ये एक अच्छा डिफेंस मेकनिजम के तोर पर मैंने यूज किया दूसरे यह था कि मेरा बैग्ग्राउंड जो पब्लिक स्पीकिंग का था अब पबलिक स्पीकिंग बंधा डच्छे साल तक करता है न अजीब सा लगने लगता है कि मतलब क्या बच्छों के साथ कंप्रीड कर रहत हो मैंने कहा कि इतना मैंने बबलिक स्पीकिंग की है तो इसका nextMP야 है तो फिर बैने कहा कि चलो comedy कर ले achieving and obviously मुझे अब जाके लगता है कि I love comedy but more than anything else I love performing तो चाहे वो stand-up एक medium हो सकता है, वो एक real बनाना है, which is like acting or writing के बीच की कोई चीज है rap करना हो गया, तो यह जो ना मुझे performance से मुझे प्यार है, मैं लब stage appearance जादा अची लगती है, आपको being on stage, हाँ, being on stage मेरे खाल से इसी तरह आपको rap का भी shock होगा, because it's related to stage and how people react to it and also words, मुझे लैंगविजज बहुत जादा पसंद है, मुझे जगता है कि उर्दू लैंगविज जो है, जिस तरह यह चीज मुझे करनी है, कोई चापे एक angle है, दूसरा है लैंगविज का एक angle है, तो मैं अल्लामा अकबाल को मैं सोचता हूँ, तो आप यकीन करें, उसको आप फुल रैप तरन्नुम में पढ़ोगे ना आपको लगेगा कि फुल रैपर है मैं आपको सुनाता हूँ ना अब ये जना फुल अल्लामा इकबाल को आप पड़ड़ो फ्लो के साथ तो उस फ़क मुझे नी पता था कि ये रैप हो सकता है तो वहां से जना मैंने थोड़े फ्लो पकड़े और इसलिए उने कलते हैं और फिर उसके तरह फिर लिखाई में और रैपिंग में आना शुरूँ है अब ये एक्जाक्ली इवन फैज एमद फैज जो है ना आप कोई भी यंग्स्टनर्स का गाना लगा दो ना वाइब भाई होगी साइड भाई या मुझसे पहली सी मुहबद मेरे महभूब ना मांग ये लगा उसको उसे अटिटूब वाद अलाए कम लोगी लेक्स भी होता है हाँ वो एक बेटर वरिजिन के लिए खेर अच्छी बात है अच्छा स्टेंड अप कॉमेड़ी करना मुश्किल कितना है यार कॉमेड़ी का सेट कोई भी बन्दा बना सकता है पांच मिनट तो आप बहुत पांच मिनट में आप इतनी अच्छी कॉमेड़ी दे सकते हो के लोगों की फट जाएगी लोग कहेंगे के भाई यार आपको ही करनी चाहिए लेकिन फिर छटे मिनट में शाटे मिनट में आट-फ़े मिनट में आपको नहीं पता हो क्या करना है और रीजन बताओं क्या है कि शुरू के पांच मिनट जो आपने जिन्दगी अपनी जीव ही है आपकी जिन्दगी में ऐसे कुछ experiences या ऐसी कुछ observations हर इंसान की होती है कि वो पांच मिनट जाके अगर स्टेज पर अपनी personality खुल कर शेयर करे न तो बहुत relate engaging होती है पर game सारह यह है कि जब आप अगली दफा स्टेज पर जाएं तो या तो आपको जिन्दगी दुबारा जीनी पड़ेगी या तो आपको अपनी craft भितर करनी पड़ेगी तो इतने सारे comedians मैं कहूंगा कि कराची के अंदर मैं कर रहा हूँ like on and off 2013 से कर रहा हूँ पिछले 2-3 साल से full time full time या semi full time part time से थोड़ा ज्यादा मैं कर रहा हूँगा तो 200-300 लोगों ने stand up comedy try की होगी कराची में लेकिन actively करने वाले आपको सिर्फ 10 वारा ही मिलेंगे और बहुत कम नाम है हाँ की कहता है की कहता है बिल्कुल है सही है वही बात है कि process क्या होता है let's suppose आपके मैंने कुछ 2-3 comedy के कुछ आपके segments लेके तो process क्या होता है उसको किस तरह लेके चलते हैं लिखने का क्या तरीका होता है और वो क्या चीज़े होती है अच्छा एक होता है international process और एक होता है पाकिस्तानी process international process actually इंडिया में भी होता है international process क्या है कि आपको एक idea आता है सही है आपने का यह idea funny है उस idea को आपने ग्रूप में दोस्तों के सामने सुनाते हैं वो आपको जो दूसरे comedian होते हैं वो कहते हैं चलो भाई यह अच्छा idea फिर आप जाते हैं उस idea को perform करते हैं at an open mic open mic समझें कि गरीबों का stand-up show उसमें जो है बहुत सस्ता टिकेट होता है जादा audience नहीं होती 20-30 लोग होते हैं उनके सामने आप उस material को test करते हैं unlike a song जिसके लिए आपको पूरी चीज़ टूडियो में करनी होती है stand-up comedy जोने एक जाकताव जानवर है उसको आपको live में कर करके आपको पता लगता है कि अच्छा यह line यहाँ पर funny है इस line में यह changes करने है फिर जब आप उस bit को 10-12 दफा करते हो या in the case of America जो भी bit आप Netflix पर देखते हैं वो 200-300 दफा परफॉर्म हो चुका होता है in the case of India वो कमसकम 1500-200 दफा परफॉर्म हो चुका है फिर जाकर उसका internet पर version आपको मिलता है अब इंडिया के अंदर जो open mics होती है वो हफते में होती है कोई पूरी इंडिया में हफते में कोई 100-200 open mics होती होंगी 100-200 open mics शहर बहुत ज्यादा है न और आपको इंडिया में मुंबई में चले जाएं देली में चले जाएं Monday to Sunday आपको perform करने की opportunity मिलेगी तो एक Indian comedian जो है वो हफते में 7 दफा सेम जोग को perform कर लेगा और Monday to Sunday तक उसका bit ready हो जाएगा अगर वो उस bit को समझें के 2-3 महीने भी perform करे तो उसने कोई 70-80 दफा उसको perform कर दिया और 70-80 दफा उसमें कमा लिया सही है तो मजीद वो 70-80 दफा चलाएगा तो 1500 दफा perform करने के बाद होगाएगा चलो भाई अब इसकी हम video बनाके लगाते है अब फिर वो video viral हो जाते हैं पिर उसके बाद और वो चलाएगा अच्छा फिर वो video की 4-5 versions जाके viral होते हैं वो record करते हैं multiple options क्योंकि इंडिया के लिए जो comedy clubs है उसमें क्या है option कि आपको 3000 रुपे में अपनी पूरी performance मिल जाएगी अब पाकिस्तान की बात करते हैं पाकिस्तान में हमारे open mics होते हैं पूरे हफ़ते में दो एक लाहर में एक कराची में सही है सही है तो हमारे पास तो perform करने के opportunities बहुत ज़्यादा कम है तो हमारे पास क्या है कि हम फिर आपस में ही perform करते हैं discuss करते हैं फिर हम different जगाओं पर उस material को test करते हैं भी recently हमने 6 shows किये Indian comic का 1500 shows के बाद material जा रहा है आपको पूरे production जमा करना है तो हमें production खुद करनी है हमें ticket खुद बेचने है हमें material खुद पका करना है हमें perform करने की opportunity भी कम है own performance own come opportunities को organize भी हमें करना है तो हमारे पास कोई system नहीं है इसलिए उस तरह उस scene उठनी रहा तो हमारा solution यही है कि अब हम 1500 shows तो नहीं कर सकते लेकिन जितना material निकाल सकते हम निकालोंगे और दूसरा यह भी है ना कि आप से यादे हमारी एक छोटी सी meeting दे तो आपने एक बड़ी अच्छी बात बुली दी जो कि मैं अब भी तक relate कर पार रहा हूं उस बात को कि यहां पर मैं वो नहीं कहा रहा है कि ओविस्ट इस्लामिक कंट्री है अलकॉहल तो हम कलब में या स्टैंड अप कमेड़ी में नहीं दे सकते हैं अब इंडिया में जो है कॉमिक्स क्यों वायरेल हो जाते हैं उसकी वज़ा यह यह कि आप ही निगाथा कि वहाँ पर शराब पीते हैं तो शराब पी कि कोई लेम जोग भी मारो तो वो पागलो यह तना असता रहेगा अचा यह सिर्फ इंडिया की कहानी नहीं है मेरे खाल से पूरी दुनिया के अंदर साओधी अरब और पाकिस्तान दो वाहिद मुल्क है जहां पे बगए शराब के स्टेंड अप कॉमेडी होती है साधियर में तो बगए खावतीन के भी होती है तो हम शहदे एक लेवल बेतर हैं उनसे पॉइंट इस के यहां पर जो है ना सब लोग एक तो मैं यह नहीं कह रहा कि आप को शराब पिलाना जरूरी है और उनसे एक अलग चीज़ है लेकिन पॉइंट्स आ रही है जो बाकी लोग है उनको अल्रेडी एक सहरा मिल जाता है and they're also they're getting more opportunities to perform number one उनकी skill हम से कही गुना ज्यादा है वो कही गुना ज्यादा stage पे जा रहे है पिर audience वहां पर receptive भी ज़्यादा है, फिर audience नशो में भी है, अब नशो में ज़ादा थी है, और नशो में enjoy भी ज़ादा कर रही है, अचा वो enjoy ज़ादा कर रही है, तो comedian ज़ादा enjoy कर रही है, तो वो ज़ना एक सारी चीज ने, शराब एक reason नहीं है, लेकिन शराब contribute करता है, हमारा क्या audience, मैंन के साथ है, तो हमारा flow नहीं बन पाता हमें audience को convince करना पड़ता है, कि भाई हस लो, और यह बहुत बड़ा challenge है, और कि वो हसने के mood में लाना एक, और पर सम लोग over smart भी बहुत जाद है, कि तुम मैं हसाऊंगा, अच्छा फिर एक और सीन है कि, आपके महले में कोई भी हरामी जान डाटन उसको लगता है, यह तो मैं भी कर लूँ, तो करो ना यार, करो ना, स्टेज पर आके करो, क्यूंकि हमसे कही गुना जादा funny लोग है market में, लेकर सीन्स आ रहा है कि स्टेज पर खड़े होकर, laughter लेना, और स्टेज पर खड़े होकर, laughter ना आना, और उसको बरदा manifestation करने का मौका मिला, यहां का आपने सोचा कि मैं इसको roast करता हूँ, यह थोड़ा सा कर रहा है, तो कभी इस तरह की कोई चीज हो, जिस पर हुसा है, और आपने roast कर दियो, लाइप, बहुत बड़ा segment हो गया, mostly clips आती है, वाकसर, roast ही कर रहा है, मला आप, वो, आपकी उसमें होता है, लेकिन manifestation हो जाती है, on board, कभी कोई ऐसा कोई ऐसी कहानी, अचा में जे तो boys ने बैट कर जो एना, मेरे साथ एक intervention की थी, कि आप जो ना, audience से roast नी कर रहा है, आप बत्नमीजी होता रहा हो, तो आपको यह काम कम कर देना चाहिए, तो मैंने इस पर हलका हाथ रखा था, मैं तो थोड़ा, मेरा उसार पर भिन हो गया था, तो मेरा तो मुझे पता नी जलता कि मैं कहां over हो जाता हूं, कहां पर वो humor हो जाता है, कहां पर बत्नमीजी हो रही है, लेकिन अभी कुछ तीन-चार महीने पहले एक uncle थे शराब की आपने बात की थी, drunk uncle, अचा drunk uncle भी क्या 62-63 के uncle, वो आ रहे है, comedy करें, I love you, I love you, अचा मैं जोक सुना रहा हूं, अचा मुझसे पहले जितने comedians थे उनको नहीं समझ आ रहा है, I am testing your paper, uncle, अने 4-5 कुई नशे की होंगे, और बत्ना बहुत मुश्किल हो रहा था उनको समालना, तो मैंने अंकल की जाके ले ली, मैंने प्यार नहीं किया है, और audience कुश हो रही है, काश कोई आपसे प्यार कर लेता, लेकिन अंकल को मुझे संभालना पड़ा, तो मेरा थोड़ा यह होता है, कि मैं एक audience मेरी अच्छी खासी ली भी है, सही है, मुझे जुनियद अकरम, light और गहरा, सारी चीज़े मैंने सुनी, मै enjoy करता हूँ, लेकिन जहां पर audience बत्तमीजी पर उता रहा है, या interrupt करने पर उता रहा है, तो फिर मैंने लहाज नहीं करना, फिर मेरे मूँ में जो आएगा, मैं बोल दूँगा, यह बात भी है, बिल्कुल सही गहरा है, अपने जिम्मदारी पर खुब जाए, अच्छा टैल की चीज़े हो रही है, यार देखो, बहुत टैलेंटेड लोय लड़के हैं, 100% है, लेकिन मेरी जो understanding है वो यह है कि, stand-up comedy के अंदर टैलेंट से जादा मेहनत का game है, और मेहनत, यह वाली मेहनत नहीं है कि, आपको बैठ कर जबरदस्ती अपने आपको funny करना है, मेहनत यह है क कि मैंने last year एक show किया था, तो वहाँ पे एक लियारी का comedian था, उसना मेरे खाल से दो तीन shows ही किये वे थे, उसने audience को हसा हसा कर पागल कर दिया था, उसने हसा हसा कर लाए, he was brilliant, brilliant, super funny, लेकिन उसकी कोई social media presence ही नहीं है, तो talent तो है, लेकिन unless आप उसको record कर रहे हो, आप उसकी videos निकाल रहे हो, या आप अपनी relay बना रहे हो, तो वो talent छुपावाई ही रहेगा, तो ये community building हो रही है यहां पे, कि मतलब जैसे कोई आप लोग आपस में बैठ के कुछ ना कुछ प्लान करो, या सब को invite करो, और सब को test करो, कि कौन अच्छा है, वो हमने खिलाफत, खलीफा जान रहे हो, घर बे भी बैसती हो रही है, क्या कर रहो life के साथ, तो the point is, there is no point कि आप लोगों को सिखाओ, जब आपने खुद उन lessons को apply नहीं किया हो है, और दूसरी बात यह कि community building आपस में होती है, जैस तरह हमारा अपना है, जिन मैंने लोगों के नाम लिए, अकबर, अली अब्दॉल्ला, अमार, असमान, हमारी एक community है, लिए हम लोग मिलते हैं, हम लोग करते हैं, इस तरह जो दूसरे comedians हैं, उनकी अपनी community है, एक नातालिया गुल हैं, उनकी अपनी community है, तो छोटी-छोटी communities हैं, हापस में इनका होता है, तो सब अपने level पर अपना scene कर रहे है आपसे देखें, फर्स्ट वेव का यह बड़ा एक होता है, जब तक एक फर्स्ट वेव नहीं आएगी ना आगे मतला, जैसे असन भाई है, अब यह एक दफार जब मेंस्टीम पर आ जाएंगे, और जिन तरीकों से आएंगे, जो जो कुछ कड़ते भी आएंगे, वो चीज the best comedian, out of all of us, उनको हम मानते भी है, हमारे senior भी है, तो उनका एक अलगी level का game था, वो उनने stand up किया, वहां से उनको उनका एक show मिला, उस time पर यह था, तो he is extremely talented, उसके उपर से उस time पर यूट्यूब के बहुत ज़्यादा channels आ रहे थे, कि बहुत लोग इंवेस्ट कर रहे थे, कि हमें properties वगेरा बनाते हैं, तो उस time पर सबसादा चलने वाली उनका show था, TBH, वहां से उनका उड़ गया, अब जो है, reels का जमाना है, तो अब requirement क्या है, कि आपको अपना content बनाना है, तो अब हमारे दोस्तों में अकबर चौधरी है, वो बहुत अवर्दस content बनाते हैं, अ बतारो ना, content एक comedian की मजबूरी है, सही बादा, लेकिन हम लोग ये कर इसके रहे हैं, ताकि हम अपने shows को भरपूर तरीके से enjoy कर सकें, अगर आ अकबर से पूछेंगे, अकबर आपको stand-up में मज़ा आता है, या वीडियो बनाने होगा, stand-up में मज़ा आता है, वीडियो हम आपको अपनी face value और अपने आपको market भी करना है, ताकि ये जो अंकल बेठें में ना, हर्सा कर दिखाओ, वो कमस कम कहें, चलो, क्योंकि हमने comedy में एक near term भी discuss किया, आपस में हम करते है, selfie value, तो आप funny comedian हो सकते हो, लेकर अगर आपकी selfie value नहीं है, and selfie value कब होती है, जब लोग आ आपका content सुनेंगे नहीं, लेकिन आपकी selfie value आप कुछ भी बोल रहे होगे ना, हलका सा भी funny है, लोग कहेंगे, जब आपके हजेब में पैसे होंगे, तो आप कोई चुतिहाफे की बात भी करों, तो लोग बोलेंगे, क्या बात बुली है, पैसे वाले ने बुली है, पैसे आपके हाँ, बड़ा अच्छा है, यह नेक आदमीजी होगे, सूथ भी, सूथ भी, सूथ भी माफ होगा इनको, पॉइंट यही है कि हमारा जो process अब हो गया है, content बनाओ, अपनी पहचान बनाओ, selfie value बनाओ, ताके हमारी distribution खुले, उसके वेसे से फिर आपने craft को आगे लेकर अच्छा गयर, 18 प्लस content जो होता है, comedy में वो ही चलता है, आप समझ लेंगे, अगर 16, 12 पे जा रहे हो, तो वो नहीं इतना हो, क्योंकि लोगों को जादा मज़ा आता है, जब तक गाली, humor इस तरह का चीज़ ना हो, यह डबल मिनिंग बात ना हो, तो वो बनाना कितना मुश शोस से कमाता है, या तो आप इतने मशूर हो जाओ, या तो आप डकी भाई लेवल पर पहुंच जाओ, क्या आप कुछ भी बोल लो, आप shirt उतार के गंजे होकर, भवे शेफ करके भी लोग कहेंगे, वा डकी वा, या तो आप इतने फेम पास हो जाओ ना, तो आप कुछ भ बेसिस पर आपको शोस मिलते हैं, और उसके बेसिस आपका खरचा चलता है, बिलकुल ऐसा ही, सटायर बनाना ज्यादा मुश्किल होगा इन सब चीज़ों से, जो आप कॉमेडी के थूर एंड में, एक मैसेच छोड़तों ना, या तो आप मैसेच छोड़ते हो तो बस, वो स और के लॉंडे हैं, अच्छा, मैंने तापिश भाई मेरे खाल जोहर सी थे, अच्छा, अच्छा, ना, जो कहीं जोहर का समझे, डिफेंस है, अच्छा, जोहर और लिड़कों में ऐसा क्या होता है, मैंने बहुत देखा, जैसे प्रोटा हो गया, जितने भी कॉमेडियन है, वो भी मलीर का एट जहुर का नहीं है इसा जितने भी कॉमेडियन नहीं अकबर चौधरी लोगों को इस चीज़ को जानकर है रानी होगी लेकिन अकबर चौधरी जो है वो उनिवेस्टी फ्लोरेडा के कौलिफाइट इंजिनियर है अबर चौधरी जो है वो इंतहाईी मैं ये नहीं कहूंगा के वो महले है उनकी वाइब महली है बहुत बर्गर इंसान है पक्की पुखत्ता इंग्लिश-वाले इंसान है सैट में अच्छे नंबर करने वाले इंसान है लेकिन वो DHA के ठेट लॉंडे है ठेट लॉंडे है वो नजबत तरफेन A-Level है भाई लेकिन लेकिन वो है कराची के लॉंडे उनके अंदर जो है तो इसलिए लोगों को लगता नहीं है कि यार यह तो होगा यहीं का यहां के नहीं है उल्टा उनको लगता है कि मैं DHA की वाइट दे रहा हूँ दे रहा हूँ दे ले शर्ट वगेशन अच्छा हसान में मुझे ऐसा लगता भी है कि जो कराची का लॉंडा है ना अगर वो कॉमेडी कर रहा है वो मुझे नहीं लगता कि इसलाबाद का लॉंडा उस लेवली कॉमेडी कर पाएगा यहां वो लॉंडा कर पाएगा इसलाबाद का नहीं कर पाएगा क्योंकि अगर हम हिस्ट्री में देखें उमर शरीफ, सही मुईन खान और अपना अच्छा मैं इस पर किसम के कमेडियन मिलेंगे न एक प्राइमेरी तो है लॉंडा कॉमेडी क्योंकि देखें सबस्जादा एक्सपीरियंस लॉंडा कोई होते हैं बाहर जाना, बाहर की खच, घर के चीज़ें क्योंकि हर वक्त तो फटीक है तो आप घर से बाहर जाओ जलील हो भर के अंदर आओ जलील हो घर के अंदर आओ जलील हो नो स्कूल में जाओ जलील हो तो इतने जयादा चैلलेंज हो स्ट्रेस में काराची मैं लड़का तो उसके पास तो content है content रवडोर है अब इस्वावात के meeting का क्या होगा oh my daddy doesn't दिनी मनी, like क्या है, ये क्या टेंशन है, ये ब्यम्डवी में आड़ी लेनी है, फरारी लेनी है, मेरे ड्राइवर आपके ड्राइवर की कुट लगाएंगे, ये क्या है, ये क्या है, बहुत नबर दस, और जोहर या बुल्शन में आप कही होटल पर भी जाके बेड़ जाओ और स्रेफ आदा एक गंटा सुन लो, आपके क्या बाते चल रके जाओ, यह इस लाके में थोड़ा हसल ज्यादा है, क्योंकि अब यहाँ कर लड़का क्यों है, बहुत ज्यादा है, यहां के लड़का जो है ना, मुझे मेरा तो यह भी थियोरी है, बही महाजर जो है ना, ब उर्दू स्पीकिंग है, वो इंडिया से चलते वे हैं, चलते वे हैं हम एक मुस्तक्बिल की तरफ जा रहे हैं, और हम बस वही से चलते ही जा रहे हैं, चलते ही जा रहे हैं, यह नहीं पता कहां जा रहे हैं, बर जर्मनी रूक ही नहीं रही है, अभी तक हम हिजरत में हैं, कि पहले हम आफ यहाँ पर पहुँचे पिर यहाँ से हमें आगे जाने है पिर आगे जाने यह, शुरु पिर में चापना है तो रुक नहीं रहा तो आप उनके pressure के अंदर दब जाते हो या बहुत serious हो जाते है या तो फिर आपको humor इस्तमाल करना पड़ता है and honestly कराची के अंदर हैं issues हैं भाई तो आपको इसलिए जो आप दूसरों की ले रहे होते हो ये कर रहे होते हो आप light feel करने के लिए कर रहे होते हैं आप तो चार अगर चार पांच लोंडर की गैधरिंग उसमें एक ऐसा होता है मीटा नहीं हरामी मतलब रूस्टिंग बगारा जो सबकी ले रहा हो तो अजया गए तो आप क्यूंकि जिन्दगी नहीं उसकी ले रही होती है जिन्की इसकी ले रही होती है अच्छा रैप रैप से जाने से पहले एक और सवाल है कि मतलब एक आम बंद जैसे आम रड़का होता है उसको डिप्रेशन डिप्रेशन हो गया उसमें मुभबत में दोका हो गया तो सब चीज़ों आफ कर ली उसका एक डील करने का उसका डील करने का तरीका अलग होगा और एक कॉमेडियन है जिसका काम हसान है जब उसको डिप्रेशन होता है और उसका पतलब यहां से बेड़ा गड़क हो जाता है तो एक कॉमेडियन दिमाग पर कैसे डील करता है जार देखें कमीडीन दिमाग में यही होता है कि जब आप परिशान होते हो आपको हर चीज़ कॉंटेंट लग रही होती है अगर आपके साथ कोई बड़े से बड़ा मसला हो जाएना तो आपके सबसे बड़ा मनूस दिन होता है आप उसमें सोचते हो कि या चलो इससे content निकलाएगा अपने आपको आप दिलासा दे रहे होते हो जब आप depressed होते हो तो आपको ऐसे ही जिन्दगी से कोई उमीद नदर नहीं आती है comedian को होता है कि हा सही है भाई लग गए है लग चुके हैं क्या करें सामझ नहीं आ रहा लेकिन इसको जना में एक दिन इस तरह content में इस्तामाल करूंगा तो ये एक ये बड़ा फाइदा है actually में क्यूंकि मैं भी सोचता हूं कि मेरा जो material जैसे मुझे बहुत मार पढ़ती थी मैं carrot college में बढ़ा हूँ न मुझे बहुत मार पढ़ती थी तो अब उसको मैंने comedy में अपने मैंने बयान किया है कि मेरे अम्म अबबा ने कभी मुझ पर हाथ नहीं लगाया ये का उन्हें ने मेरे teachers को outsource किया अब ये जोग हूँ बहुत मिटा हूँ लेकिन ये मुझे जोग कोहां से निकला तो comedy में ही होता है कि आपके पास कोई तरीका आ जाता है कि अपनी बात को आप express करो embarrassment को अपनी मायूसी को अपने challenges को तो ये एक फायदा है अब चलते है रैप की तरफ आपके कुछ अदद गाने हैं जाज़ादा नहीं है कोशिश ने लगा हूँ तरजन का वर्डना तो लगता है अच्छा लगता है इतने मेरे बाल नी है इतने मेरे गाने कामेडी होरी लाइफ कैसा मतलब कि रैप को आगे pursue करने का इरादा है उसमें serious है या वैसी तफ़ी तफ़ी में start की अब मैं serious हो गया हूँ असल मेरे लिए जो मेरी आर्टिस्ट्री है चाहे वो रैप हो चाहे वो comedy हो या चाहे अब मैं थोड़ा reels वगयरा comedy videos बना रहा हूँ मेरे लिए हर चीज जोना self expression है बहुत जरूरी है मेरे लिए तो मुझे जोना हर लिहाज से उसको बहतर करने है मुझे लगता है कि मुझे जिंदगी में satisfaction तब ही मिलेगी कि जब जो मेरे ideas है उनको मैं different तरीकों से express कर सकूँ तो मुझे as a comedian भी बहतर होना है और मुझे लगता है कि मैं अपना बहुत बहुत बहुतर content दे सकता हूँ अभी मेरा वो level नहीं है मुझे अधा rapper भी बहतर होना है तो इनको मैं pursue कर रहूंगा और मैं long game खेलने के लिए तयार हूँ अब मैं नहीं चाहरा कि मैं अगले साल famous हो जाओ मैंने बड़ा time लगाया था मुझे लगता है कि मैं नहीं comedy शुरू की थी ना मैं दो साल में famous हो जाओंगा या rap जब मैंने का 5 गाने निकल गे अब मैं famous हो जाओंगा अब I'm 33 now अब मुझे realize होता है कि मेरे long game है अगर मैं 15 साल भी लग जाएं और मैं famous नहीं हूँ मैं करता रहूंगा करता रहूंगा क्यूंकि दुनिया भर में जो famous comedian थे वो 40-45 के बाद होते हैं सही बात है हकीकाद है हकीकाद है था at the Grammys वो कोई 39-year-old का rapper था वो 40 साल का होने वाला है वो breakout artist है तो आपने देखी है न तो the point is के यह हमने बनाया हुआ हसल कल्चर के बास कल famous होना है लोग 35 के बाद जाके असल कमाई है या अपने आपको perfect करना शुरू करते हैं यहां पर महारे माबाब भी है नो कहते है 25-26 का हो गए तू क्या कर रहे देख भी क्या कर रहे बस मुझे यह है कि मेरा खर्चा निकलता रहे मैं अपनी मेहनत कर रहा हूँ और एक और भी चीज है कि सर्वाइवर्शिप बायस वो क्या होता है कि आपको सिर्फ वही आर्टिस नदर आ रहे हैं जो आक्चुली में काम याब है अप उनसे कंपर कर रहे हैं तो वो जो हजारों लोग है जिन्होंने कोशिश की और जिनकी मार्केट नहीं चली ना उनके बारे में थो मैं पता ही नहीं है उनको हमने देखा ही नहीं, लेकिन हम compare कर रहे हैं उस एक number one से, तो मेरे, इसमें जो मेरा belief हो गया है, उसकर रहा हुआ है, तो आपको idea हो जाए, उसमें भी मेनत किया है, कितनी कितनी मेनत करी है, अच्छा, आपकी शादी हुई है, माशालों, अब मैं चोड़ा हूँगा, बे यार, 100% शादी के बात, क्योंकि देखें, शादी से पहले आप, वैसे यार, देखें, मैं थोटा sad boy vibe, मैं उसको रहता है, यह सब कोच अपनी जगावाइब, नहीं तो तारिफ तो करेंगे, मनना फोड़ा बन जाएगा, ऐसा नहीं होता, मैं शादी से पहले, बड़ा sad boy vibe I don't know, आपके साथ यह होता है नहीं, मेरा टाइम अजियत में गुजरता था, चार-चार-पांच-पांच घंटे लेटा वा, मुझे कोई मिलेगी, क्या मैं प्यार के काबिल हूँ, अगर मुझे मिलेगी तो मुझे understand करेगी, यह सीन होने से पहले, मैंने अपने उपर imaginary scenarios बन मैंने बहुत imaginary scenario की है, कि मतलब, मैं यह, मैंने अपनी, लेकिन जब मेरी शादी वी ना, तो इस चीज़ का tension ही खतम हो गई, तो जो मेरी energy थी ना, जो spend हो रही थी, lonely होने में, अब वो मेरी creativity में लग रही है, तो यह एक हो है, और शादी के पाद आपको बता लगता है, कि आ आप dedicated हो जाते हो, तुम पहले कैसे थे, पहले मतलब in sense के, आपको कुछ करने की ना, तलब बढ़ जाती है, कि मेरे साथ कुछ लोग जोड़के है, मेरे दो बच्चे है, मुझे उनके लिए कुछ करना है, क्योंकि आप अकेले होते हो तो चलो 20-30,000 आ रहे हैं, सही है, जिन आउन यह हमें, यह नहीं चाहिए ना, फ्राइट चाहिए के बच्चे है, ये थे मेरे पापा, ये थे लो ने यह है, ये है, अबुरिना है, शादी के बाद मेरे आउज सब्सक्राइट बहुत ज़ा ऑना, थेंगफुल हो जाता हैं, कि उससा पहले आप पारिंट्स के हमें सुझीब पताता है वह टाइड वह टाइड वह टाइड असी होता है कि अपको पुरानी जो मिलिनियास से जो पुराना हमारा जनरेशन के गुजरी है हमारे एच्चे हो गए हैं शायद हमसे बड़े हो गए हैं तो मतलब आप क्या प्रफेर करते हैं कि आपको शो में 18-20 के लोग आए या अगर जब 25-30 के आते हैं तो ज्यादा अच्छा सीन होता है अच्छा सीन यह जो 25-30 वाले होते हैं जो पैसे उनके पास हैं जब मैं उनको हसार होना तो मुझको शोर्स मिल रहे हैं क्योंकि अब वो जो ना बहतर पोड़ेशन वखराए हैं लेकिन मदा जैंजी के साथ आता है क्योंकि जैंजी के साथ आप कोई अफसोस की बात कर रहे अच्छा साथ आपको जैंजी में तो अबिसी लेकिन अभी जैंजी लेकिन अब्सी लफ जैंजी विकारता हूं इक तो मैं उनके हूमर से रड़ेट करता हूं काफी सेल्फ ड़ेटेंगें ए टेक हैं मिलनियल्स का सीन और यह होगिया है इल बी वेरी हॉनस दियू लग वो अंकल अंटी बन चुके है मुझे बड़ा अजीब लगता है कि मेरी उमर के जो लोग है वो जो जिन अंकलों का हम मजाक उड़ाते से कि हम तो बड़े उकर ऐसे नहीं बनेंगे वो बन चुके हैं वैसे और भाई क्या कर रहे हो कितना कमा रहे हो कि मेस्स करने का कुछ सोचा बच्चों का कुछ सोचा ये लिटरिली मेरी उमर के लड़के मुझे से पूछ रहे है तो मुझे वो अजीब लगता है लेकि मुझे लगता है कि जैंजी बगएरा उनके लिए ये टेंशन नहीं है आपकी फॉलूइंग कितनी है सोचिल वीडिया पर मैं करता हूं इतनी है मेरे बेश्टी हो तो जैंजी का ये जीन है आई परसी इंजॉई जैंजी अलॉट अच्छा इंस्ट्राम पर कमेंट बगए रहाते हैं जो जोक्स करते हैं कभी उनको देखते हो कि उनको रिप्लाय करने का मुझा मुझा जो जो कभी कभी किसी खतनाग किसी खतनाग जाए को इच्छत्यापे की बात कर देगा बहुत लोग करते हैं इससरह एक बंदा जो है हर वीडियो में कॉमेंट करता है हसी रोकने की दुआ अच्छा प्रैप में देख कॉम्पेटिशन बहुत है एक बड़ा गले मतलब एक दुसरे गले पर ही होता है चाहे वो कॉंटेंट निकालने में हो चाहे वो बागी चीजों में हो तो कॉमेडी के अंदर भी मतलब ऐसा ही है कि बहुत ज्यादा आपको एक दूसरे से लढ़ना पड़ता है और एक दूसरे के आगे रहना पड़ता है या अपस में जैलिसी वगएरा बीफ वगएरा यह सब चीजे है चाहे कॉमेडी बेन कोई बीफ नहीं होता है यह अच्छी बात है नहीं जैलिदे गयुन करता है कि my comedy कम्यूनिटी करता हूं क्योंकि यह मेरे best friends ही है मेरे सारे अच्छी बहुत अच्छी दोस्ते है और हमारा सीन यह कि मैं यह कहुँ느ितिभ नहीं है obviously competitive है लेकर हम एक दूसरी के असा supportive भी है अगर मेरा कोई जोक होता है ना सबसे पहली call तो मैं सबसे पहले अदनी बीवी को सुनाता हूँ जोक उसके बाद जोक कॉल दूसरी होती है अली अब्दुल्ला को होती है कि अली भाई यह मैंने बिट लिखा है यह पनी है यह नहीं फिर दूसरी मेरी बात होती है अगबर चौदरी अम्मार जैदी उस्मान भाई से उस्मान भाई इसमें थोड़ा मसाला एड करें क्या मसला है यह वगएरा तो हम लोग competitive है in the sense कि अगर दूसरा वाला बंदा कोई चीज कर रहा है तो हम भी कहेंगे ओ हमें भी चीज़ें निकाल लिए जिस तरह आजकल हमारा जो पूरा गूरूप है वो daily reels निकाल रहे तो मैं थोड़ा थोड़ा हलका हुआ वहा हूँ मेरा गोले मैं active हूं वगएरा लेकिन जब मैं देखता हूँ कि भाई अकबर भी reels निकाल रहा है हमार भी reels निकाल रहा है कि मेरा होता है कि मैं भी डाल मैं यह नहीं करूँगा कि मैं इन से बहतर नीन लिकालूगा मेरा यह कि मेरे दोस्त कितना अच्छा काम कर रहे है I also want to do well क्योंकि हम लोगों ने यह चीज़ आपस में establish कर ली है कि जब कोई एक बंदा अच्छा काम करेगा ना तो उसका फाइदा हम सबको होगा और यहाँ पर मैं सबसे हदा credit देना चाहता हूँ अकबर चौधरी को अगर कराची के अंदर कोई stand-up scene के लिए काम कर रहा है या जिसने काम किया है या हम लोगों को active or stimulate किया है उसका direct credit अकबर चौधरी को जाता है क्योंकि उसने जो जो चीजें की है चाहे वो YouTube में हमारी help करना हो चाहे वो हमें stand-up के लिए shows organize करने में उसका process क्योंकि वो हम सबसे पहले से कर रहा है उसने हमेशा हमें खुल के information दी है तो competitive नहीं actually में it's supportive and I just feel very lucky and privileged to be with this group of people अच्छा वैसे experience कैसा रहा है इनके साथ जैसे आपने मेरे खालते जुनी दकरम के साथ भी काम किया है ताविश हाश्मी के साथ भी पिर क्या कहते है अली अबदुल्ला, अमार जादी इनके साथ experience कैसा रहा है यार हमेशा से बहुत अच्छा रहा है ताविश हाश्मी के साथ एक बहुत different relationship था क्योंकि वो मेरे public speaking के mentor थे अली अबदुल्ला और मेरी ताविश भाई से बहुत पुरानी रगबत और romance है तो उन्होंने तो हमारी मैं अली अबदुल्ला की बात नहीं करूंगा अली अबदुल्ला का और मेरा बच्पन का time सारा उनके साथ गुजरा है तो हमने अच्छा खासा influence उनसे लिया है और अली अबदुल्ला का लेकर अपना एक बहुत unique style है निया में जिस बंदे को काफी दादा देखती थे या में जिस बंदे को काफी दादा ध!'o । तापिष भाई थे मैं enjoy करता था Ali अब्ल्ला enjoy करते थे हम लोग बैठा करते थे रातों को और उत्ए वारे सामने काफी perform करते थे तो हमारा टाइम काफी गुज़र है तो उनसे हमारी एक अलग रिलेशन्शिप है and obviously like a lot of respect and a lot of love for him और हमेशा मज़ा ही आया है उनके साथ काम करके और जुनेज अकरम के साथ भी कहते हैं, मैंने कुछ शोज बगईरा किये हैं इतना जादा मैंने काम नहीं किया लेकिन जो बाकी बॉइस हैं, इनके साथ तो यकीन करें उठाना बैठाना रहे हैं अब इस अच्छ भी वैसे stand-up में आना चाह रहे हैं अभी इत पे शो कर रहे हैं अच्छ और ये stand-up में ये on and off रहते हैं या वैसे इनका वो ये कि देखें stand-up जो इन दुनिया के अंदर हमेशा एक CD होती है stand-up comedian जो होता है वो eventually फिर टीवी पे भी आ रहा होता है फिर वो फिल्मे भी कर रहा होता है जिस तरह Adam Sandler जो है वो stand-up comedian थे पहले Jim Carrey जो थे वो stand-up comedian Eddie Murphy stand-up comedian थे तो जब आप stand-up comedy से TV या फिल्म के अंदर आ जाते हो ना तो आप stand-up को छोड़ते नहीं हो लेकिन आपकी दूसरी गाड़ी चल पड़ती है तो ताविश भाई को stand-up की जरूरत नहीं है मैं तो लटा कौँगा कि पाकिसानी stand-up को है तो उनकी जरूरत है क्योंकि उनकी star power की basis पे लोगों को पता लगेगा कि यहाँ पर यहाँ पर यह हो तो रहा है लेकिन वो करते हैं जब उनको मौका मिलता है इत पर कर रहे हैं अभी कहा कराची में? आर्ट्स काउंसल में उनका शोग है यार साथ भाई जाना है लाज़मी यार गोस राइटिंग का सीन अल है नहीं यार गोस राइटिंग काश होती ही पैसे ही नहीं देने के लिए आँ खर्चा रिखा लें पाकस्तान ने थोड़ी पैसे मिलते हैं इसे लिए यह बादी रैप इंडेस्ट्री को किस तरह देखते हैं आपके कॉंपेटिशन बहुत है जैसे भी इंडेस्ट्री देखें रैपर का यह सीन होता है बले वो अपनी नेजी जिंदी ही में जैसा बहुत ही कुछ ना बड़ी फिले तो अब उसका सबसे में कंसर्ण होता है रैपर का सबसे बुरा खाब है कि यह लोग मुझे में हसे मां मुझे सीरियस ले तो इस चीज़ को लेगे अप इंडेस्ट्री में आना फिर इंडेस्ट्री के आप जैसे कुई मैं जैसे स्टेज़ पर चलता हूँ या किसी जैम में जाता हूँ और कुछ ऐसे बार स्पिट यार मेरा जो एक्सपिरियंस रहा है आपसे भी मेरी पहले भी मुलाकात थी मेरा यह होता है कि मेरी कोशिश होती है कि मैं मैकसम तरीके से अपनी परफॉर्मेंस में अच्छा रहा हूँ तो अगर मैं अच्छा फ्लो दे रहा हूं और अच्छी बाते कर रहा हूं तो आप को कि चलो इसमें कुछ तो है और मुझे लगता है कि जब आप एक अच्छे आर्टेस्ट होते हो या अच्छे आर्टेस्ट बनने की आप कोशिश करते हो तो आपको दूसरे अच्छे आर्टेस्ट मिल जाते हैं इस तरह मुझे याद है कि समी को मैंने पहली दूफर परफॉर्म करते वह देखा तो यह लड़का कौन है इतना fast rap कर रहा है इसका कोई Macklemore remix का song था और मैंने का मुझे इस बंदे के साथ काम करना है तो अब हम करेंगे काम करना है the point is कि इसको भी कुछ ददर आया था था ना कि यह कुछ तो flavor ला रहा है ना market में तो यह एक चीज होती है और मेरा personally जो अभी formula है ना I am not thinking too much about के मेरी vibe क्या है मेरा बस ही है के जो मैं चीज कर रहा हूना वो बस मेरी limit की extension हो के am I pushing myself to the final to the to my final ability like am I going beyond what I can currently do और vibe फिर बन जाएगी खुदब कुछ इस तरह मिझे सबसे अच्छी example लगती है जो मेरा role model है वो है Donald Glover also known as childish gambino वो actor भी है वो writer भी है वो stand up comedy भी करता है उसका पूरा childish gambino के जितने भी गाने वो insane है वो तो नहीं कहता ना कि मैं ये सब चीज़े हूँ उसने market में फैंकी है लोग कहते हैं ये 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 तो मेरा goal है कि मैं बस अच्छा काम market में फैंकू फिर market decide करेगी कि उनको क्या चाहिए बिल्कुल सभी बिल्कुल सभी बिल्कुल सभी अच्छा बच्ची girlfriend जो होते हैं जो आजकल लड़के हमारे लॉंडे है आप बाप हो दो बच्चोंगे मैं तो लॉंडो की बात कर रहा हूँ न आप बाप हो दो बच्चोंगे जो ये बैर वैसे शादी करने के बाद न मैंने देखा बहुत सदा पावल है ये ये वाला पाट कार्ड ये हम दोनों के लिए मुश्किल हो जागी नहीं मैंने तो कुछ भी नहीं बहुत का आप गड़ोंगे ये रख ले ना तो क्या मतलब क्या अड़्वाइस देंगे उने के जो बच्चे हो पूरा पागल होते हैं प्यार मोबत करने लग जाते हैं मतलब हमने भी करी कर रहा है मौबते करी हैं बहुत लड़ियों से करी हैं ऐसा नहीं है बाबी तो वो कहते हैं बस जीना मनना तुम्हारे साथ ये चलो हम यहां नहीं मिलेंगे मैं भी बता रहो मैंने सैट बॉइ जिंदगी गुजारी है सैट बॉइ जिंदगी उजारने में मता बड़ा आता है आप नहीं रोते रो हाई मैं तो मनूसी हूना कि मुझे तुम नहीं मिली या जब आपकी वो जिंदगी होती है वो तब होती है जो मुझे लगता है मेरी जो एक एडवाइस है अपने उपर काम करो क्यूंकि अगर आपको वो मिल नहीं रही न वो इसलिए नहीं मिल रही है क्यूंकि आपसे बहतार मार्केट में आप्शन्स हैं तो जब तक आप उस लेवल पर नहीं हो तो कोई आपको मुह क्यों लगाएगा कोई आपको नहीं ही लगाएगा मुझे याद है यार मैं honestly मैंने जब तक अपनी क्राफ्ट पर काम नी किया वा था तो लोग मुझे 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 नगाते हैं but why should they being nice is not a criteria कि मैं एक nice हाज नहीं हूँ, nice biscuit भी है सही है, इसका मतलब शादी कर लो उसका नहीं ना, nice criteria नहीं है आप अपने उपर काम करोगे तो आपकी तरफ खुद ही become what you want to attract या, क्या बाद है ये लो, ये लो, ये लो, ये लो बहुत टाइट, बहुत टाइट आज़ा पाकिसन डिफॉल्ट कर जाएगा वहलब जिस तरह कहलाद है, यह आप चलें इसको स्वाल में गुमाता हूँ कि करेंट हकूमत से आप खुश है आर्मी वो तो हमेशा की हकूमत है वो तो आजएगी सर, नौ मैं बहुत बुरा था मेरा दिल दी एच्चे क्या कहेंगे, यार मतलब भी हद बनलब पाकिसान में कोई है, फूचर फूचर है, पाकिसान में यार मैं यही बात कर रहा था, कि मुझे पाकिसान का दुनी मता है, मुझे सिर्फ कराची की एक चीज़ पता है, वैसे तो आपको पता है, शहर खस्ता होगे, तो आप सही रहोगे, अगर आपने सोचना शुरू कर दिया, मैंने सोचना ही छोड़ दिया कि पाकिसान की ये शूज़ क्या है, जितना सोचना हो, अतना मैं परिशान होता हूँ, तो बस मैं अब मेरा गोल क्या है, कि मैं अपनी लाइफ इंजॉई इंडियन कॉमेडियन के साथ कॉलाब करने का मौका मिला हो, यहां कभी कुछ इस तरह की चीज़ है, यहां इस तरह के दोट सब भी खुलेंगे, आने ओले वक्ते, यहां मेरी जो ना दो तीन इंडियन कॉमेडियन से बहुत दोस्ती है, और मुझे अच्छा ही रखता कि उन से में कॉलाब का भी बोलू, क्योंके तु बी आनिस्ट, मैं उस पॉइंट पर नहीं हूँ अपने करियर के, कि मैं उनको बोलू, क्या यार करो, क्योंके मेरा उसमें फायदा जरूर है, उनका ऐसाथ मेरे साथ काम करकर और फायदा नहीं, उनकी बड़ी ओर्डियंस है, और मेरा परसनल बिलीफ ये भी है, कि आपको उन लों के साथ काम नहीं करना चाहिए, जिनकी आपसे ज्यादा ओर्डियंस होती है, क्योंके मस्ता बताओं क्यों होता है, वो कहेंगे चल नला गरीब फिर से आगया, भिकमंगा जाला, ये आप उनके साथ काम करो, जो आपके लेवल के हैं, आप साथ ग्रो कर सको, मुझे मस्ता नहीं है, अगर किसी की कम फॉलूइंगे मुझसे, I am happy to work with them, मुझे उससे कोई मस्ता न बिलेगा, जब यंग्स टैनर्स होगे, तो पिर आपको क्या नाम है उस बॉय का, किस का, क्या केते है, यार इंडिया का जो रैपर है, कृष्णा, पर बिता देए, और पाकिसान, मुझे इस रैपर ने इंफ्लूइंस कि है जिसकी वज़ा से मुझे लगा था, कि उर्दू और्दू रैप कोई चीज है, वो है फारिश शफी, क्योंकि मुझे अंदाजा नहीं था कि अर्दू रैप के साथ ये चीज़ें की जा सकती है, उसके अर्दू रैप कामेडी या जनरली जो फ्लोर्स, जो फ्लोर्स थे ना, मतलब कि मेरा दिमाग फट गया था, मैंने का ये करनी है, ये चीज़ मैं क्यों दी, जिस तरह मुझे कॉमेडी में इंफ्लूइंस किया है, साध हारून और दाज़ शाष भी है, वो अभी है, मैं तो अवाम की बात कर रहा हूँ, स्टेंडर कॉमेडी में जब मैंने साध हारून को देखा, फिर जब मैंने ताबश भाई को हार्ड ब्रेक और सब को जोनरा बना दिया है, मुझे तो लगता है कितने रिलेशनशिप नहीं है, जितने लोगों के ब्रेक अप्स होना चुरू हो गए है, ये जो पूरा एक ब्रेक अप जोनरा है, और आइ थिंग कि औविसली इस पूरा सीन भी खड़ा किया, तो तला अ जो मैं आइ अलसो रिली लव और रिस्पेक्ट, फिर मुझे सीधे मौत बहुत ज्यादा पसंद है, मैं अपसेस्टाइल आइस्टाइल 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 है, ये इनका गेम है, फिर इंटरनेशनली आप सब को पता है कि हमारे किबला काबा है, उनके म्यूजिक को सुनके, तो मुझे बहुत अच्छा लगते है, और अविएसली ओल्ड स्कूल में अगर हम जाते हैं तो टूपाक कुई मैंने बहुत सुना है, मैं वाई मम मी डैडी लेकर मैंने थोड़ा हार्ट सुना है, हाठकूर सुना हुए, मैं सही है, हाज़ा और मुझे अतनी खुशी होती है न कि मुझे लगता है कि हैं मैं फिक्चर कीचलो मैं मेरी एक्साइटमन जाजा होती है कि मैं उनसे विलकर बोगता हुआ था अब थोड़ा अच्छा लगता है अचल मुझे जब से अच्छा फैन मोमें तो यह था कि दो साल पहले जब मैं जिम में गया था न तो वो मेरे जिम का जो ट्रेनर था न बहुत ही एक अनॉइंग not the current trainer I have who's my friend Taha this is some other trainer तो यह जो है न मुझे बड़ा वो बहुत नला समझ रहा था उसको बता है नहीं था हाँ चल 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 डुदू इस टाइप की हरकते कर रहा था क्यो क्योंकि उसको बता नहीं क्या लग रहा था कि मैं कोई ऐसे ही रेंडम कोई सड़क का बंदा हूँ लोगों सामने बंदा लेकिन हूँ नहीं पिर वो जो नहीं बहुत मुझे बहुत उससे ओफ आई बारा करिएगा क्यों यार तुम मत फिर यह नहीं है ना काट देना काट यह जीब सीन है ना आपका जब वदन वड़ा होताय है कि यू आ यू आ आ जा चल चल कि क्या सीने है दुदु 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 बन रहे है घरेक ले तो यह वो जो बंदा था ना मुझे बहुत उसने गंदी वाइब्स दे रहा है गंदी वाइब्स दे निन मतलब कि ही व जाके बोल रहा हूं मुझे train करो train करो हाहा रहा हूं ना क्या हो गया कोई मिलेगी तुझे इस तरह की random बाते कर रहा है फिर हुआ गया कि मेरी वीडियो वाइरल हो गई दो-ती इंस्टा पे वाइरल होई फेस्टूक पे वाइरल होई लेले यार लेकर उसका attitude पूरा change हो गया था फिर उसने का आप training लोगे मैंने का मैं नहीं लूँगा आपसे तो फिर मैं जब work out कर रहा हूं ना तो अपने दूसरे को कह रहा है बड़े लोग होते हैं जो trainer जो मेहनत करता है दिल भी लगाता है उसको भूल जाते हैं लेकर अटेंशन लेने की मेरी कोशिश कर रहा था लेकिन मेरी हड़ गई थी यार के लोगों का रवया तो बदला है यह मैं कह सकता हूँ अच्छा इंडियन कॉमेडियन जो है कैसे लगते हैं आपको मुझे बहुत अच्छे लगते हैं अच्छा लगता है मुझे पसंद है अगर मैं पाकिस्तान की बात करो क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि हमारे पास टैलेंट हम उस तरह एक्सप्रेस नहीं कर पारे लेकिन हम बहुत आगे हैं हूमर में मेरे ख्याल से इंडिया के पास quantity का advantage है तो उस से जो average निकल रहा है वो एक अच्छा निकल रहा है हमारे पास ये कि हम ब्रिलियंट पे घुए है न जिस तरह हमारे fastballers जो ये वो बाट लगा देते हैं वैसे fastballers नहीं निकलते होँ वहाँ पर लेकिन overall cricket team उनकी बहतर है तो ये वाला सीन है, हमारे पास मीम, और यह छीजे लेकिन यह जैजे मीम्स महाँ और यह जेए करता है कि एंडिया पाकिसान और इंडिया अलग नहीं वह लो यह सब्सक्राइगा, थार और अपसोस इस चीज का होता है कि हमारे आपस आपसोस को जाहिल समझा जाता है और इंडिया के अंधर ये सीन नहीं यह नहीं कह रहा है कि उनकी सुसाइटी में चैलेंज़ नहीं है लेकिन कमस कम उनके आपसकी रिस्पेक्ट है असेंटेंस बहुत ज्यादा है, पुछ शोज में वो जब औरियन्स से बात करता है, उपर चलता है, एक 16 साल का लगा अपने अम्मी के साथ आया है, भई, यह सीन आन है, हाँ, वो गालियां है, यह वो है, लेकिन लोग आ रहे हैं, फैमिली के जादा है, अच्छा और मुहीन अक्तर जैसे लेजेंट्स आपके साथ है, हमने सिकंदर सनम के साथ, सिकंदर सनम की तो, रहत हो गई है, वो तो, I think, दूसरे को, शकील सिद्धी की, हमने उनके साथ शो किया हुए, मैंने उनके साथ शो किया हुए, तो वा इंटरिस्टिंग एक्सपिरियंस था, वैसे नहीं आ सकते हैं, क्योंके सबकी डेट हो चुकी है, आपने जिनके नाम ही है, वैसे उन जैसे नहीं, उनसे बैतर या उनके आसपास ही, यह वही वाली बात है, क्या इकबाल वानो, और नूर जहां वापस आ सकते हैं, not necessarily, but we now have शेगिल, तो वो चीज़ एवाल हो जात निकली मी है, लेकर हम जो चीज़ें करेंगे, उसकी शायद अपनी ओडियन्स बने, और यही सीन है, अच्छा, क्या लगता है, फ्यूचर क्या है, आने वाले पांच साल में कॉमीडी को कहां देख रहे हैं, क्योंकि आप काम कर रहे हैं, यार मुझे नहीं पता, honestly, जब कि कुछ ना कुछ हो जाएगा, तो नहीं होता, मैंने उमीद लगाना ही छोड़ दी है, मैं अब मेरी अप्रोच बहुत सिंपल है, मैं डे-to-day चल रहा हूं, मेरी अप्रोच यह है, am I enjoying this, am I having fun, am I pushing my abilities, that is it, अगर मैं day-to-day या show to show, पिछले show से बहतर परफॉर्म कर रहा and I am taking my abilities to their final point, तो आइस्ता आइस्ता उसको मैं जब तक करता रहूंगा तो खुद बखुद मैं किसी मकाम पर पहुंच जाओंगा, जब मैं outcome के बारे में सोचता हूँ, मैं depressed ही होता हूँ, क्योंकि फिर मेरे जमाग में आता है, कि अब तक मैं वहां क्यों नहीं हूँ, मैं क रैप कर रहे हो, आप comedy भी कर रहे हो, लेकिन वह ऐसी चीज है जो आप daily routine में कर सकते हो और वो जल्दी जासे vlogging, आप कर सकते हो, अच्छी vlogging कर सकते हो, उसमें बहुत साथ जाता हूँ, मैं रीले बनाना चाहता हूँ, क्योंकि मैं रीले बनाने में मदा आता है, quick jokes, जैसे अक informed YouTube content कर रहा होता, क्योंकि music, समी, आप बढ़ा सकते हैं, बहुत जादा time लेता है, और मैं इस साल जो ना, दस से बारा गाने निकाल रहा हूँ, 6-7 ready भी हो गए हैं, लेकिन वो मेरा जो ना, दो दिन जा रहे हैं music में, तो मेरा जो ना, I am betting on music, more than content, और content में, जो मेरा solution है, व two stand-up shows, उनको record करो, एक ना, एक, हफते में 3-4 आनी चाहिए, और साथ-साथ गानों पर काम करता रहा हूँ, तो short छीजों पर मैं फोकस कर रहा हूँ, मुझे लगता है कि, चोटे-चोटे पौदे लगा दी है, हाँ, मुझे लगता है कि जब आप बहुत सारे, आप पूरा forest तो गाने निकलते हैं, तो आप कुछ नहीं कर पाते हो, तो मैंने कोशिश की है, कि मैं long form भी करूँगा, short form भी करूँगा, गाने भी बनाऊंगा, freestyle भी करूँगा, नहीं होता, आपको बबलू क्यों कहते हैं, नफरत है आपको विस उस नाम से, क्योंकि आपने बहुत सारे कि पाकिस्तान में आप के जिसम पर comment होना जरूरी है, आप घर से बाहर निकलोगे, आपको याद दिले जाएगा, आप गंजे हो, आप बहेंगे हो, आप की डाड़ी में ये मसले हो रहे हैं, आप दुद्दू हो लेगा, देख सकते हैं, तो ये चीज़ से मेरी हटती है, कि लोग इतने comfortable कैसे हैं, कि आपकी body पर खुल कर comment कर लें, अभी हम recently एक show करने गए, तो एक हमारे show था, उसमें एक बंदा आता है, मेरे एक और comedian, दोसनको नाम देता हूँ, उनको कहता है, यार आप, बड़े हो गए हो थोड़े, थोड़े ये निकल रहा है आपका, ये उसकी small talk थी है, नहीं के कैसे हो, मैं आपका fan हूँ, आपका काम पसंदे, उसका पूरा था, यार ये थोड़ा अजीव लग रहा है, आपका, आप रहा लगा रहा है, ये भी बोलते हैं ना, ये हमारे दाइट आगे, तो लगा ले, आप लग रहे हो मुझे इस category में के मुझे अट वाइल करता हूँ तुम एभी, ये शरमनाक हरकत देखने के लिए, मुझे डगी भाई नहीं बना, सुरी, रैपिट फाइर, समी भी, रैपिट फाइर, कॉमेडी या लो, कॉमेडी, रैपिंग या एक्टिंग, या कॉमेडी, रैपिंग, अए, ओ, कॉमेडी भी नहीं, या अवाज शरीफ, लगे नवाज शरीफ की शकल मुझे से मिलती है, तो, इमरान खान, अवाज या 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 यह क्या बात ही, जाकिर खान या ताविश आश्मी, पाकिसान अपने ब्रैंड, पाकिसान जिन्दा वाज, नहीं नहीं, मैं एक्टिंग नहीं कर सकता हूँ, तो, ताविश भाई, अकबर चौधरी या मुनवर फारुकी, अकबर चौधरी, मुनवर फारुकी जो है, बहुत अच्छे कमीडियन है, मैं इस पर एक्स्पेन करूंगा, लेकिन, वो स्टोरी बहुत लंबी सुनाते हैं, और चुंके वो फेमस हैं, तो इसके सुन लेते है अकबर चौधरी जो है, वो आप उनका बिट देखेंगे, पर्फेक्ट प्रसाइस बिट है, अच्छा वो रैपर भी है, कॉमेडी भी कर रहे है, मुनवर फारुकी लेकिन, honestly, as an artist, मुनवर फारुकी is incredible, लेकिन आपने stand-up comedian बोला है, तो अकबर चौधरी, अकबर चौधरी उनका बैट को फैक्ट है, शल्वार या पहन्त हो में किसे हम का बीट या बूटी? ए या पोगो वाले जोग्स, ऐा पोगो वाले जोक्स शुगर मोम या स्टपमोम? वाटॉट काई यार, तो समझे। क्या rapid fire है, शुगर मोम या स्टपमोम ये अपने शॉट लगबर आरहे हैंगे आप और आप क्ये बसे घ्रियाए। मैं सोच रहा हूँ जेए एक में मेरा फायदा, एक में अबा का फायदा तो जराइन, आप कहले, अपना फायदा सोच लेए अपना फायदा सोच लेए ये ये LGBTQ plus खुल रही है जॉननी सिंस या गणि स्वैक जॉननी सिंस गणि स्वैक, ब सही है यह क्या सोच के लिखता है जो भी बियाइंड था कैमरा बैठा हो न ही लिखता है ऐसे रैपीड वायर क्या सोच के लिखता है अब अड़ेटन नाइट सोनम बाजवा यहा एक पिलियन कैश और गाइट पर जाएगी मैं यह कर रहा है यह आप लोग वक्त के साथ है महले क्यों होते हैं आपको दुद्दू मैंने जो बोले उसके बाद जमान खुले रही है लगों की वापस ले रहा है सिंगल वाइब या मल्टिपल गल्फरेंड्स मैं मेरा को एक शरीफ आदमी शरीफ आदमी हूँ मैं बस मौनोगमस इसान हो तो यह है मेरी वाइब नाइस यह खलीफा यह बुर्च खलीफा बुर्च खलीफा क्यों लिखे हैं अशरीफा यह अलक सही आए है तो खेर यार हमने ना कुछ सवाला लिये थे तो कुछ आए हैं अच्छा जादा नहीं आ सके हाँ मुझे बता है इतने लोग इस तो थोड़े बहुत आए हैं तो हम उसको जड़ा देख लेते हैं मुझे हैं जब तक आप सव पूछें आप कुछ पूछें बात कर रहें मैं निकाल लेते हैं जब तक क्या ही कुछ हो रहा है सब तो हो गया है सब तो हो गया है अच्छा कोई एवेंट पे मतलब जब आप परफॉर्म करने गए हूं आप यह ऐसा रैपर और नीचे लोग बोल रहे हैं आप रैप परफ देखें, मुझे अपना जिसे ओपनिंग लाइन बता है कि एक होता है गैंक्सर रैप, सही है, एक होता है, जा कहते है न्यू एज रैप, मैं करता हूँ अंकल रैप, क्योंकि मुझे अंकल बनना था, लेकिन मैं घल्डी से रैपर बन गया, तो फिर इस तरह कि मैं हल्की भुल की opening वगयरा करता हूँ इस तरह मैंने भी last time ये भी की थी कि सेफ रैपर इसी से music बना रहे हैं कि उनकी बंदी उनको छोड़ की चली गई हमारी बारी तो हमारे साथ है इसलिए मैं आपको love rap सुनाता हूँ तो ये मेरा हर गाने से पहले जोना एक दो हैं मैरेड हैं अच्छा अपने उपर कोई अच्छा सा जोग मार दो ये तो मैं हर वक्त अपनी ले रहा होता हूँ मैं अब मैं रीसेंटली एक बिट त्यार कर रहा हूँ को कह रहे हैं कि मुझसे बालों का मश्वरा लें हैं आप लोग क्योंकि मुझे बालों के बारे में नहीं बता लेकिन मुझे गंज़ा होने के बारे में सब कुछ बता है तो मैं आपको बता दो सकता हूँ अभी ये बना नहीं है लेकिन मुझे इस पर बात करना है कि मेरे पास गंज़े होने पर जितनी information है न, वो आम बंदे के बास नहीं है, मेरे 20 साल के उन्हें बाल चले गए थे यार, आप लो transplant भी कराया है, hair transplant मैंने कराया था, नहीं चला, transplant सबसे बड़ा जूट है, यह hair transplant जो है, यह आप trust नहीं करना, और एक term होता है non-surgical hair transplant, सुनने में हो, यह मैं इतना ऐसाच रोश नहीं करता, बस नुमाग आउट हो जाता है ना, तो मुझ से निकल आती है बाते, अगर stand-up comedy ना करते तो क्या करते हैं, अच्छा सवाब, हम जबे कर रहे होता है, अभी वही कर रहे हैं, कभी सोचा कि मैं किस line मैं आ गया हूँ, नहीं, आ गया, अगर पढ़ लिया, तो डॉक्टर या इंजिनियर होता, अलहम्द, मैं मैं वकील हूँ यार, वहीं इंग्लेंड का graduate वकील हूँ, मैं तो चूस करके यह कर रहा हूँ, अब चोड़ा पाना भी देखे ना, मैंने फुल लोहरी हरकत की, इंग्लेंड भी डाल दिया, नलो, तूने क्या बढ़ावा है, यही तो बत्तमीजी हो जाती है, लड़की ने बूचाई, नली, तूने या, वाट राइट, कामेडी की इंस्पिरेशन कहां से मिली आपको, यार, कामेडी की इंस्पिरेशन, अगैन, अक्चुली मुझे मुझे याद है वो, मेरे एक कजन के अबबा थे, उनकी जिस दिन डेथ हुई, तो सब लोग बहुत अफसुरता थे, तो उस जमाने जोक्स की किताबे आती थी, तो मुझे उसके जोक्स याद थे, तो मैंने जोक्स परफॉर्म करना शुरू कर दी है, मतलब कि मैं दफना चुके थे, बेजानी के टाइम पर, वो सब कह रहे थे, कहसान सुनाओ, तो मैंने जोक्स नहीं थे, वही पुराने, जो संता सिंग होता है, बंता सिंग होता है, स्टैक के जोक्स, तो वो जो मॉमेंट था ना, कि जब मुझे वो लाफ्टर्स मिले थे, मैयत में मैंने लोगों को हसा दिया था, मैंने खा था, कि यार यार, कुछ तो है मुझे, कि लोग अपने मरे बाफ को मूल कर, मेरे दमाग में चीज बैड गई, तो उसकी वज़ा से अभी तक कर रहे हैं, अच्छा तो खैर, आप कॉमेडी, नहीं, रैप के उपर यह है, कि म्यूजिक जो है, आपने क्यों शुरू किया था, कॉमेडी भी लिखा हुआ है, कॉमेडी और म्यूजिक क्यों आपने शुरू किया था, तो बता चुके हैं मेरे एहाल से, अच्छा म्यूजिक मैंने इस ते शुरू किया था, कि पहले जो था मेरी जो एक्ट थी ना, जो अभी भी एक्ट एक उसके अंदर, मैं जोना हमेशा एक म्यूजिकल चीज कुछ ना कुछ करता था, तकि मुझे रिलाइज हुआ कि मैं से अपना कॉमेडी की हद तक महदूद नहीं करना चाता हूँ, मैं म्यूजिक को अवराल बहुत इंजॉए करता हूँ, तो मैं इस वजा से जोना, एक्स्प्लोर करते, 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 अब मैं इस पॉइंट पर आ गया हूँ, कि I actually really love music, और समी अमीरी इस बात की guarantee दे सकते हैं, कि music जो नशा है, को सबसे बुरा नशा है, क्यूंके पैसे जाते ही है, आते नहीं है, लेकिन एक दफ़ा को लट लग गई है, आप छोड़ नहीं सकते हैं, तो वो वाला सीन है, कि मैं 29 पर music स्टार्ट किया है, it's not been too long, 29 की एच पे मेरा पहला गाना निकला था, चार साल ही हुए हैं, मुझे और बहुत inconsistent round है, लेकिन वो बस अंदर से आपको मजबूर करती है, आप नहीं कितनी दफ़ा छोड़ा होगा, लेकिन आप छोड़ नहीं सकते, आपको लग एक दफ़ा injection घुस गयाना, नसों में बैर है, अच्छा, आपकी next show की ticket कब मिलेगी, कब है, कहां, कहां से होगा, next show जो है, मेरा अब इन्शालला मैं तब करूँगा, कि जब मेरे Instagram के numbers, मैं 100K तक ले जाँगा, अभी 50K पर है, मेरा गोल है, उसको मैं 100K पर लेकर जाँगा, अब 3-4 महीने लगें, शायद 5 महीने लगें, शायद 6 महीने लगें, अब ही आपका प्लाइन नहीं है, कि अब ही मेरा प्लाइन नहीं है, क्यूंकि मैं अपनी पूरी एनरजी, जो हैना, अपनी सोशल मीडिया को देना चाह रहा हूँ, उसके बाद फिर मैं दबा के सिर्फ शोजी करूँगा, जाते जाते कुछ आप सुनाएंगे, यहां पर वर्ड देंगे, आप बीट दे सकते हैं, तो भई हसान भई, कुछ फ्रीस्टायल हो जाएंगे, अच्छा बेसिकली फ्रीस्टायल दो किसमी होता है, आपको आइडिया हम यहां पर वर्ड देंगे, हसान भई को, और बीट पीसे चलेगी, क्योंकि हमारे पर बीट बॉक्स रही कमी है अता भाई आज कल on and off चल रहे हैं इंशालाई आपको बहुत जल दिखेंगे अता भाई वापिस तो सीन यह है कि कुछ समय भाई तीन वर्ट्स आप दे दें हसान भाई को और उन वर्ट्स को क्या में एक्सेल मितालता है केला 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 के सोने है वो लेक लीमू आगी है ना तीन वर्ट है आपके पास चलो भाई बीट प्ले कर दो साथ भाई और जिसकी बीट है प्लीज यार कॉपी रैट क्लेम मत मारना चलो मुँ में जो भी आरहा है बोलूँगा हाँ हाँ मेरे अंदर तो खत्म शराफत मैं फ来णोगा पन्ने में फादूगा काखस और देखो यह मेरे यह हाथ में आ्लम मैं उठाता हूं पैन्म मैं उठाता कम मैं देखो हुँ पन्हों से फाड़ता मेरे सामने जो फिर आता उसको मैं कैसे निकार था मेरे सामने मुझको लगते आप बहर ज्यादा पूल है आपको लेके जाओंगा बेटा मैं अपने स्कूल में और आपे मारूंगा मैं पत्थर और उसके कीचर मुझको बोले अब्बु फादर या मुझको बोलो टीचर मेरे सामने रोना नहीं लॉंडे हो गए इमो इतनी मैं मिर्ची दूहूं जैसे आंखों में लीमू इनका देखो बनाता हूँ मैं फिर लीमू पानी इनकी देखो खत्म करता ऐसे मैं जवानी इनके अंदर देखो खत्म कर दी मैंने आस बेटाक पीलो लीमू पानी लग गई तुझको प्यास क्योंके रोजा लग रहा है इसको रोजा लग रहा है रोजा लग रहा है इसको रोजा लग रहा है मुझको पता है जिन्दगी में तेरा फिर लग रहा है तेरा मेरे सामने ना आना देखो सामने ना आना मेरे सामने ये लेते देखो कैसे सारे फेरे इनकी आँखो में देखो मारूंगा मैं रोशनी क्यूंके मुँपे देखो इनके आते हैं अंधेरे इनके डातनेस वाले चेहरे इन पे लगाता मैं क्रीम देखो करता हूँ मैं रैप नहीं करता हूँ मैं स्क्रीम इनकी शक्ले मुझे लगती कितनी ज्यादा अगली इसलिए ये बेटा आप लगा लें फेर और लखली नाइ यार बहुत बहुत डाइड यार वीसितल बहुत डाइड बहुत डाइड ज्यार मैं आपका शुक्री है और फूर। पता भी चल जाता है कर लिखा ऊचार तो आइडिया हो जाता है और या आपकी इस्क्रिप्टे नहीं था भाई अगर कोई समझ रहो ना लिखा हुआ था आते ना कमेंट में बोलने आले लिखा हुआ था तो फ्रीज साइल बोल रहा है नहीं था ये स्क्रिप्टेड लफ निकले फ्रम माई दिमाग आपने गंदा कॉमेंट दी या डोंट गिव यूर बक्वास बड़ा मसा आया जाते जाते एडवाइस क्या देना चाहेंगे अपकमिंग आर्टेस्स या कॉमेडियन्स को जो बनना चाह रहे हैं तो इस इंडेस्ट्री में क्या सोच के आएं अच्छा मैं थोड़ी सी लंबी करूँगा मीडियम लेवल करूँगा मैंने अपनी जिंदगी का काफी अरसा जो है आउटकम्स को चेस करने में लगा दिया कि बस ये चीज कर लूँ ये गाना निकाल लूँ ये वीडियो बना लूँ मेरी जिंदगी सेट हो जाएगी अच्छली में जितने भी लोग आर्टिस्टों को रिस्पेक्ट करते हैं उन्हें पता है कि लॉंग टर्म गेम है आप अपनी क्राफ्ट को बहतर करने में टाइम लगाएं आप आउटकम्स के पीछे पागल हो जाएंगे मेरे बाल चले गए इसी वह जासे कि I was like this thing will change my career तो उन मैंने इतने पैसे गवाएं हैं इस चक्कर में इतनी दोस्तियां खराब की है because मुझे लग रहा था कि बस एक वीडियो एक सॉंग ऐसा कोई सीन नहीं है आप जब तक अपनी skill और अपनी craft को constantly improve and expand नहीं कर रहे न तो आप आगी नहीं जा सकते और आप चाहे जितनी भी कोशिश करने जितना भी आपको गान अपना बैंगर लगे आपको पता नहीं चलेगा के कौन सी चीज चलेगी आप फैंकते रहेंगे फैंकते रहेंगे फैंकते रहेंगे फैंकते रहेंगे फिर जाके कोई चीज शायद चल जाए लेकिन you can't predict it तो don't focus on the outcome focus on the process क्या बात है खुब्सूरत बात और मेरी podcast में आने का बहुत शुक्री है आज के हमारे guest Samhii Amiri और Aisan from Encyclopedia Hub तो कैसा रहा आपका experience अच्छा experience से यादा है कि हमारे एक बड़ा important सवाल होता है और वो लाजमी होता अगर वो नहीं होगा तो podcast अपलोड नहीं होता तो उसके लिए अलग session करना पड़ता है अच्छा हो यादा है experience से आपको experience with Encyclopedia Hub कैसा लगा तो काफी podcast की है अच्छी दीन की है चौथी है यह अच्छी माइ experience वस अमेजिंग सिंपली बगाज यार एक तो आप लोग बॉइस हो उसके ओपर से आप लोग चिल हो और सबसे अच्छी बात है मुझे नो नहीं ने शोर्मा भी खिलाया है कोई ने चिलाता 2-2-1 था यहां पर इसाज उनके हख मैने मार रहे है उनका उनका शोर्मा यह मुझे अच्छा लगा मैंने शोर्मा खाया मैंने च् VPN मज़े ही हो गहाई बॉद्ले भी थी पार्टी भी थी बब्सक्राण का सट्य मैं यहां पर कोफी भी तो थी ब्लैक कॉफी, येस, अंदेरे वाली, अंदेरे वाली कॉफी, बहुत शुक्री है हसान भई, आप आए, और आउट्रो प्लीज, आउट्रो, मतलब जाते जाते आप, अपने ख्याल रखें, हमारे शो देखते रहे, और अगर कुछ बुरा हो, लग याउफ ता है, मैं जो कॉमेडी में पाकिसान में काम कर रहे हैं, क्योंकि एक छोटा सा हमारा भी एक प्लैटफॉर्म के थुरू, अगर कॉमेडी की एक आवास बनेगी, तो अविसली क्यूमिटी बिल्ड होगी, अपना बहुत सा ख्याल रखेगा, और असान भी हम दुबार आप से मिलेंगे आए होप, इन्शाला आपकी अलबम आए, तविर हम स्पेसिफिक रैप इंडस्ट्री और हिपप के उपर ही हम बातचीत करेंगे, जब आप थोड़ा बहुत ग्रूम कर लो, इन्शाला इंडस्री के अंदर, रैप इंडस्री, क्योंकि अभी आपने थोड़ा सा ब्रेक ले वोड़ा बातच, वोड़ा बातच, वोड़ा सा बेत है